शीमद भूम रेमेडी इसमें आपका स्वागत है और हम आपको बताएंगे कि ठंड के वक्त हमारी एडिया क्यों फट जाती है यह तो मैं आपको बताऊं गई साथ में यह भी बता दूगा कि इसके लिए आपको क्या करना चीह से निजात पाने के लिए मैं आपको बहुत ही स इसे बचने के लिए कुछ बात को अख्या रखना बहुत आविश्यर है जो महतपूर्ण बाते हैं वो मैं आपको बता देता हूँ पहले तुम्हे आपको यह बता देता हूँ कि एडिया जो फटती हो क्यों फटती है इसका मुल्ख वजह क्या है सर्दियों में शरीर में च सिबं यानि नैच्छिरल वायल पैर के तल्वों के बाहर ही सबफस तक नहीं पहुँच पाती है परिणाम से हूँ हील्स ना फटने लगती है और में दरारे आने लगती है जिसके कारण दर्द और जलन होता है डेड़ चमज वैसलेन में एक छोड़ा चमज बोरीक पाउड डाल कर अच्छे तरह से आप इसको मिला लीजिए इसे फटी हुई एडी के दरारों पर अच्छी तरह से लगाई है कुछी दिनों में फटी एडियां फिर से भरने लगेगी आपकी अगर एडियां ज्यादा फटी हुई हो तो मैथी लिटेट स्पिरिट में रूई के फाह यह पैरों के नाकों, एडी और तलों की सफाई का शांदार तरीका है पैडिक्यूर एक आसान घरील विदी है अगर आपके पैरों के हलत ज्यादा खराब है तो पैडिक्यूर किसी स्पेशलिस्ट से ही करवाना मुनासीब रहता है फिर आप खुद मत कीजिए प्योंकि ची